आज मैं आप से रूबरू हूँ प्रैक्टिकल एक्जाम के तीन महत्वपुन सब्दों को लेके या ये कहें कि ये तीन महत्वपुन सब्द ना होके तीन भाग हैं जो हर स्टूडेंट उन तीनों पार्ट से रूबरू होता है जी हां हम बात करेंगे आज कि स्पोर्टिंग की वोट इज स्पोर्ट दूसरा हम बात करेंगे रिकोर्ड की रिकोर्ड या फाइल और तीसरा हम बात करेंगे वाइवा पहले हम इनको समझेंगे कि ये वास्ताव में होते क्या हैं और फिर हम ये भी जानेंगे कि इनको हैंडल कैसे करना है सबसे पहले स्पोर्टिंग स्पोर्टिंग एक important part होता है स्पोर्टिंग का मतलब समझो सीधा सा कि decision on the spot यानकि on sport आपको decision लेना होता है decision लेने का मतलब है कि आपके सामने जो स्पोर्ट रखा हुआ है उसी के बारे में लिखना होता है जैसे ये मेरे हाथ में एक box है अगर मानलो ये स्पोर्ट है तो आपको पहली दफ़े यानकि इसी के बारे में लिखना होता है ठीक है? इसी पे आपको focus करना है इदर उदर फोकस नहीं करना जैसे स्पोर्टिंग की खास बात क्या है कि इस पे सामने तोर पे तीन मिनिट का समय होता है और एक्स्टा समय नहीं की और अधिक नहीं सोचना आपको बहुत ताइम में सोचना है पहला विचार आपको आ रहा है उसी विचार पे आपको observation डालने है उसको धान से देखना है और उसके बारे में लिखना है अब स्पोर्टिंग को में बाते क्या होती है ये subject-wise variable हो सकती है मैं चुकि बातनी से हूँ मैं बातनी के regarding बात कर रहा हूँ जोलोजी में भी कमोबिस ऐसे ही पैटर्न रहता है आपके दूसरे सब्जेक्ट फिजिक्स में या केमिस्टी में वहां कुछ डिफरेंट हो सकता है या हो सकता है कि वह स्पोर्टिंग की तब कोई और क्यूसन आता हो पट मैं बातनी से बात कर रहा हूँ स्पोर्टिंग यानि कि टाइम लिमिट होती है इसमें स्पोर्ट आपके सामने जो भी आच सबसे पहले स्पोर्ट जब आप सपोर्ट में जाते हैं तो आप एक आपसे पोर्ट का नंबर दिया होता है सबसे पहले आपको दिये गए स्पोट का नाम लिखना है, सबसे पहले. दूसरा कि उसका डाइग्राम जो करना है, कि वह स्पोट एक्चुल में किस चीज को सो कर रहा है, किस क्या चीज उसके अंदर इंपुर्टेंट है, एक्जामनर आपसे क्या चीज पोछना चाहरा है, उसका डाइग्राम. जहां दुखे डाइग्राम को बहुत अधिक सुदर करने के जो पहते हैं, डाइग्राम में उसको दिख जाए, कि जैसे आप मालो दिखाना चाहरे हैं तो फ्लैजिला ही नजराएं, तो बहुत सिंपल सा चोटा सा डाइग्राम, उसके बाद में उसके केरेक्टर, कि आप उ आपको कैसे पहचाना, यान कि उसके अंदर कौन-कौन से इंपोर्टेंट केरेक्टर हैं, यान कि तीन चीजों से आपका स्पोर्ट बन जाता है, ये बाटनी के केस में 90 परसेंट ये केस इस तरह से है, अगर ये स्पोर्टिंग बान लो, एकोनोमिक बाटनी की होती है, तो ये आपका किस फैमिली का है, और उसके बाद में ओरिजिन, और उसके बाद पाड़, यूज, ये चीज आ जाएगी, कहां पर नेम की जगए, ये चार चीजे जूड जाती हैं यहां पर, और डाइगराम बनेगा ही बनेगा, और इसकी जगए यहां पर क्या जाएंगे, उस के एकोनोमिक यूज जा जाएंगे, अगर स्पोर्ट एकोनोमिक बाटनी का है, तो अगर एकोनोमिक बाटनी का नहीं है, तो ये इसी पैटन पर आपको काम करना है, इसके बार, अब क्या करना है, आपको ज्यान क्या रखना है, स्पोर्टिंग में मोस्त इंपोर्टन चीज है, believe on self, आप अपने पर वरोसा रखिए, आपको मैंड पर वरोसा रखिए, आपने त्यारी की है, हो सकता है, आज एक्जाम है, कल आप पड़न नहीं त्यारी कर पाए, कोई कारण से, बट आपने त्यारी तो की है, आपने कितने सारे एक्जाम पास करके, आपको नौलेज तो है, क्योंकि पार्ट प्रक्टिकल का है, और यहां पर सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है बेसिक्स, यानि कि सब्सक्तों बहुत चोटी चोटी बाते हैं आपको पहले से मौलूब है, तो अपने आप पर भरोसा रखिए, बिलिव, और दूसरा, बी स्पेशिपिक, वाट इस इस बिजिवल, यानि कि वहां पर क्या चीज दिखाई दे रही है जो आपके काम की है, यानि कि एज पर सेलबस, यानि कि आपकी सेलबस के अमशार, जो चीज वहां है उसको ध्यान देना है, फिर में आउटलाइन, बच्चे क्या करते हैं, डाइग्राम को बहुत अधिक ट इसको हम कहते हैं आइडिंटिक्टिकेशन, अब हो सकता है यहां पर आपके लिए स्टेशिमन रखा हो, या हो सकता है आपके लिए पर्मानेंट च्राइड लगी हो, या कोई और, बस हेडिंग आपको इस इनी पैटर्न पर आपको आंसर करना है, उसके बाद अगला पार्ट रखा है, रिकोड या फायल, रिकोड और फायल जो रेगूले अनért, उनके लिए होती है जो नॉन कोलगेट है, उनके लिए रखा-फायल नहीं होता है तो हो सकता है कुछ अलग जगह पर वहां पर रिकॉर्ड होता हूँ पर मुझे मेरा परपद यह कि रिकॉर्ड होता क्या है उस रिकॉर्ड की मैं बात करना चाहरा हूँ कि रिकॉर्ड एक डोकुमेंटेशन ओफ यॉर वर्क है यांकि जो आपने साल भर में या 15 डेज में तो और वह रिकॉर्ड की वेल्यू वालूम में वह रिकोर्ड से पता चलता है ऐक्जामिर को कि आप ने इसया से पहले कॉन-कॉन से एक्स gouvernement किये हैं और किस तरह से किये हैं फिर यहां केर रिक्षी हां जोंषी एला है बहुत सिम्पल सी बात है रिकॉर्ड आपनीगल ही जा आप उनको फोलो करते चलिए, आपकी बहुत भैतरी इन फाइल और बहुत रिकोर्ड बन जाती है, उसके बाद अवेर, ध्यान क्या रखना, अवेर, वोट यू है उडितन, यानकि आपके रिकोर्ड में आपने कौन से डाइगराम बनाए हैं, उनका आपको मालूम हो, क्या आ अवेर, लाइबलिंग होनी चीत है डाइगराम की, आपने डाइगराम कितना भी सुनदर बना दियों, और अगर लाइबलिंग नहीं है, तो आपका रिकोर्ड और आपका एक्जाम में मार्क्स नहीं मिलते तो आपको प्रॉपरा लाइबलिंग की नाबाणक। चित्र हो न नमांकन पूरा होने चाहिए ताकि समझ आ सके और सिगनेचर आप अपने टीचर से अपने रूटीन के अकोर्णिक सिगनेचर भी करवाते रहें अब हम आगे आते हैं तीसरे चीज में जो मुश्ट इंपोर्टेंट है इसको डिसाइडिंग फेक्टर बोलते हैं कि वायवा कितना अच्छा आपका जा रहा है और कई बार देखा गया है पिछले 20 साल से कि वायवा के नाम पे बच्चेओं को इंदर सबसे बड़ा डर भी द देखा गया है कुछ बच्चों में सब में नहीं कुछ बच्चों में डर भी देखा गया है यहां पर डरने की बात भी है वायवा का सिंपल सा है कि आपको पास जो पहले का जो नॉलेज है वो आपको सेर करना है और ध्यान रखिए वो भी टीचर है जैसे आपके टीचर है आपको किसी दूसरी जगह के टीचर है, तो इसलिए आपको be cool, be normal, और क्या करना है, basics of your subject, आपको अपने subject के basic का पता हो, basic के धियान रखना है, कि आपका subject के basic क्या है, basic principles क्या है, अब basics को मैं या दो पार्ट में बांट रहा हूं, दो, एक वो है जिसमें articles आते हैं, जैसे आप आपका slides हो गया, petri plate हो गया, watch glass हो गया, couch slip हो गया, यह सब चीज है, इनका आपको पता होना चीज है, यह watch glass है, यह petri dish है, इनका एक बार अपने lab में जाके और अपने जो भी lab के staff से पूछ लें और देख लें, और देख लें, आप YouTube की मदद ले सकते हैं, Google की मदद ले सकत हैं, उनका आपके पास पता होना चीए, और टीशरा जो आपके जो, seizure, force, needle, यह तो आपको मालुम है ही है, और यह सामान भी आपके पास होना चीए, होता है, अब यह जो पार्ट है, इस वीडियो का आखरी पार्ट है, और एक secret में शेयर करूँगा अभी, theory पार्ट है, theory मे वैसे आपको पूरी theory आती है, क्योंकि exam year के end में हो रहे हैं, बट कई बार आपके अंदर एक डर हो जाता है, क्योंकि exam सब ही ऐसा है, और हलका सा डर होना भी चाहिए, तो उसका अगर एक तरीका है, जो मेरा विचार है, मैं जिसको मानता हूँ, आप practical के पहले दिन पूरा म आप पढ़िए, कोई दिक्कात नहीं, एक पार्ट ऐसा, जैसे आप फस्टेर के हैं, तो फस्टेर में आपके algae है, फंजाई है, ब्रायोफाइट है, cell biology है, बहुत सी चीज़ें आपके सल्वस में होते हैं, आपके सल्वस में अलग अलग चीज़ें हैं, जो भी आपके कि हां, लाइकन मैं से मुझे कुछ भी क्यूसल पूछा जाए, तो मैं आँसर देने की पोजिशन में रहूंगा, इसके क्या बेनिफिट हैं, इसके दो बेनिफिट हैं, एक तो आपको यहां पर ऐसा आजाएगा, एक तो यहां पको पूपिड़न्स आजाएगा, दूसरा बेनिफिट है कि जब आप एक्जाम दोगे, थियोरी एक्जाम दोगे, तो आपको उस पेपर के उस पार्ट को बहुत अधिक मैनत करने ही जूपने क्योंकि वो आपके पहले ही तयार हो चुका होता है, और इन तीनों चीजों में एक ही ध्यान रखें कि आप को नौलेज है पहले से नौलेज है, आपको बस इन सब चीजों को थियोरी पार्ट से जोडते वे रखें, थियोरी में जोडते वे का मतलब है कि जैसे मैंने यहां पे बात करी, केमिकल की बात करी, जैसे मैंने ग्रामस्टेन की बात करी, तो ग्रामस्टेन में कौन-कौन से केमिकल है, तो तो ये पार्ट आपके gram standing method theory में है, वहाँ भी खामात है, या कि practical और theory को जोड़ते हैं, या चाहे आप practical से सिर्क topic उठाएं और वहाँ जाके पढ़ लें theory की book में, या फिर theory में से उठाएं और practical की book में पढ़ लें, तो ये जो short cut जो है सबसे important part है, कि आप एक topic अच्छा सा त PR कर लें, अच्छे से का तयार करने का मतलब है, कि secret जो में कह रहा था, 11th और 12th के level का, आप BSC में हैं, MSC में हैं, तो 11th level का आप जरूर पढ़ के आ जाएं, क्योंकि most of the cases में basic चीजों पर ज्यादा focus रहता है, जी हाँ, basic चीजों पर ज्यादा focus रहता है, आज की लिए बस उतना ही, आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो अपने दोस्तों से के साथ आप साजक कर दें, और आपने सब्सक्राइब किया, सेर किया, इसके लिए आपका धन्यवाद,